पुलिस ने आज ऐसे दो लोगों को गिरफ्तार किया है जो सिविल डिफेंस के ड्रेस पहन कर शराब की तज़करी कर रहे हैं तकड़े गए लोगों में एक बेक्ति का चोटा भाई सिविल डिफेंस में बताया जा रहा है पुलिस ने इनके पास से 20 लीटर कच्टी शराबी बरामत की है करोना वारिस प्रकॉट के चलते आम लोगों के आवाजाही बंदे लेकिन वुरदबाद के ठानलाफ्तानी जेत में जो मामला सामय आया है उसने पुलिस और आम लोगों के पोश्ट बढ़ा दिये हैं तरहसल पुलिस को सूझना मिली कि दोलत बाग निवासी य अवेट दंदा कर रहा है आच फिर पुलिस को उसके आने के सूचना मिली को पकड़ लिया यामीन ने पुलिस को दोका देने के लिए सेफिल डिफैंस की प्रेश पैन लगी ती जिससे कि वह पुलिस की आँखों में दूल जोप का शराब का अवेट दंदा करता रहे पुल आपने भाई के ट्रेस पहन का शराब लाने का अपराद किया है, इन दोनों को खिलाब सम्मंदिक धाराओं में मुगदम दर्च किया जा रहा है. अब टोस है, अब टोस है, तोस है. सर ये दो लोग पकड़े गया जाता तर किस मामला पकड़े गया जाता है? इसा है, ये यामीन, शनौफ, यासीन ये गला काटी मज़िद दौलत बाग के रहने वाले हैं और इनका एक साथी था, अनुवर. ये भी मौला दर्जान का रहने वाला है, ये एक्टिवा स्कूटी फ्रिके लेकर जो है, बहां 20 लीडर सराव लगवा कच्ची, वहां बेच रहते, और ये जो यामीन है, इनका एक छोटा भाई, हसीन मुहम्मद हसीन, वो शिविल डिपेंस में हैं, और उन्होंने आपने और हाई को बिना बताए, उनकी शिविल डिपेंस की बरदी पहन कर, लोगों को गुम्रा करत हुए, शराव बेचने का प्रियास कर रहे थे, उसको नापनी पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, मुकतमा पंदी कर जा रहा है, तो कित्ते लोग थे उसको टिपर रहा है, उसमें प्रियास के रहने वाले हैं, तो इस तरीके से ये चार सुफिज करत हुए, जो है, इसके विल डिपेंस की बरदी पहन कर रहे हैं, और पुस्ताथ करने बाद जो है, अगर ये कहीं से ला रहे हैं और पहले से इसको भी हम जांस करेंगे, तो किती शराप ग्रामदी शराप तो वर अगवागव दिश्राप लाप लेए, पहले भी इसको पर कोई मुगदमे चलाब भी है, यामीन पे तो वह म कदते खाने चे पता कर वा रहे हैं